तो शुरू करें तो आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे Exynos 990 और mediatek Dimensity 1000 के साथ। आज हम फुल डिटेल कंपैरिजन करेंगे। जो Exynos 990 है ये Exynos की तरफ से आने वाला अभी तक का सबसे पावरफुल चिप है और जो mediatek Dimensity 1000 है ये भी mediatek की तरफ से आने वाला अभी तक का सबसे पावरफुल चिप है। तो आज हम दोनों कंपनी की तरफ से आने वाला दोनों का सबसे पावरफुल चिप के साथ कंपेयर करके बताएंगे दोनों में से कौन सा आपको बेटर मिलता है। तो आप अगर इस बारे में कुछ जानना चाहते हो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले दोनों चिपसेट की एनएम की टेक्नोलॉजी से हम लोग शुरुआत करते हैं। तो Exynos 990 और आपको mediatek Dimensity 1000 दोनों ही आपको 7 nm की टेक्नोलॉजी में मिलता है, लेकिन इसमें भी आपको एक चीज़ आपको देखने को मिलता है, जो Exynos 990 है ये आपको 7 nm plus मिलता है। तो ये जो 7 nm plus है इसको अगर 7 nm के साथ कंपेयर करके बताऊँ तो लगभग आपको 10% तक बेटर आपको पावर एफिशिएंसी आपको 7 nm plus पे मिलता है। तो इस बात पे आपको Exynos 990 बेटर निकल जाता है। अब बात करते हैं दोनों का अगर CPU के साथ कंपेयर किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है। Exynos 990 में टोटल आपको 8 कोर मिलता है, जिनके अंदर आपको 2 कोर आपको हायर परफॉर्मेंस के लिए मिलता है, 2 कोर आपको लोअर परफॉर्मेंस के लिए और 4 कोर आपको पावर एफिशिएंसी के। लेकिन अगर हम बात करूँ mediatek Dimensity 1000 के बारे में, इसमें आपको 4 कोर आपको हायर परफॉर्मेंस के लिए, 4 कोर आपको लोअर परफॉर्मेंस के लिए। बात कर लें दोनों का कोर के बारे में, यानी कि कितना क्लॉक स्पीड में ये आपको रन करेगा। तो जो Exynos 990 है ये आपको मिलता है Cortex A76 में 2.6 गीगाहर्ट्ज़ में, उसके साथ ही और 2 कोर आपको मिलेगा Cortex A76 में 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में और 4 आपको मिलेगा Cortex 55 में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ में। बात कर लें mediatek Dimensity 1000 के बारे में, इसमें भी आपको टोटल 8 कोर मिलता है, जिनके अंदर आपको 4 कोर मिलता है Cortex 76 में 2.6 गीगाहर्ट्ज़ में, उसके साथ ही और आपको 4 कोर मिलता है Cortex A55 में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ में। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया जाए आपको mediatek Dimensity 1000 plus की जो CPU की क्लॉक स्पीड और CPU की जो परफॉर्मेंस है ये आपको Exynos 990 से आपको बेटर देखने को मिलता है। अब बात करें दोनों का अगर GPU के साथ कंपेयर किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है, दोनों में आपको Mali का 77 का GPU use है, लेकिन आपको Exynos 990 में आपको जो GPU use है इसका टेक्नोलॉजी है MC11 technology और जो mediatek Dimensity 1000 है इसमें आपको जो टेक्नोलॉजी यूज़ हुआ है GPU में क्या है MC9 technology. तो दोनों के साथ कंपेयर किया जाए तो आपको थोड़ा सा फास्ट आपको मिलता है Exynos 990 में। अब बात कर लेते हैं दोनों का अगर रैम की सपोर्ट के बारे में बात किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है। दोनों में आपको आपको सिक्सटीन जी बी तक रैम को सपोर्ट कर सकता है, डुअल चैनल के आपको रैम मिलता है, लेकिन जो टेक्नोलॉजी है ये आपको थोड़ा सा पीछे और थोड़ा सा आगे निकल जाता है। जो Exynos 990 है इसमें आपको L P D R five का आपको रैम की सपोर्ट मिलता है और जो mediatek Dimensity 1000 है इसमें आपको रैम की सपोर्ट मिलता है L P D R four X तक की। बात करें दोनों का अगर स्टोरेज टाइप के बारे में बात किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है, दोनों में आपको सेम स्टोरेज आपको देखने को मिलता है, दोनों में 5.1 के आपको ई ए एम सी मिलता है, उसके साथ ही U F S two point zero और U F S three point zero तक भी सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोनों का कैमरा सपोर्ट के बारे में। mediatek Dimensity 1000 में अप टू ये 80 एम पी कैमरा को सपोर्ट कर सकता है। डुअल कैमरा की अगर हम बात करूं, इसमें 32 प्लस 16 एम पी तक को ये सपोर्ट कर सकता है फोर के सिक्सटी एफ पी एस। उसके साथ ही फुल एच डी यानी कि 1080 पिक्सल में जो वीडियो शूट करेगा इसको ये शूट कर सकता है 120 एफ पी एस के अंदर। 720 में आपको स्लो मोशन मिलता है जो कि आपको 240 एफ पी एस तक ये निकाल सकता है। बात कर लें Exynos 990 के बारे में, इसमें आपको up to 108 M P single camera को ये सपोर्ट कर सकता है। उसके साथ ही डुअल कैमरा को 24.5 प्लस 24.5 एम पी कैमरा को ये सपोर्ट कर सकता है। उसके साथ ही ये भी फोर के सिक्सटी एफ पी एस निकल सकता है, 1080 पिक्सल में ये 120 एफ पी एस के अंदर निकल सकता है और 720 240 एफ पी एस के अंदर ये भी आपको देखने को मिलता है। तो कैमरा में आपको सिर्फ आपको फ्रंट बैक कैमरा जो आपको सिंगल कैमरा और डुअल कैमरा है इसमें आपको डिफरेंस मिलता है और आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं दोनों का अगर नेटवर्क कनेक्टिविटी के बारे में बात किया जाए, कौन सा आपको बेटर मिलता है। दोनों ही फॉर्चुनेटली आपको 5G के साथ आता है। जो Exynos 990 है इसमें Exynos की जो मॉडेम यूज़ हुआ है इसके अंदर आपको 5G का डाउनलोड स्पीड हो जाता है 5.1 जीबी तक और अपलोड स्पीड हो जाता है 2.28 जीबी तक। बात कर लें mediatek Dimensity 1000 के बारे में, इसमें जो mediatek का जो आपको मॉडेम यूज़ हुआ है इसके अंदर 5G में डाउनलोड स्पीड हो जाता है 4.7 जीबी तक और अपलोड स्पीड हो जाता है 2.5 जीबी तक। 4G की अगर हम बात करूँ, 4G में थोड़ा सा उल्टा हो जाता है क्योंकि जो आपको Exynos 990 है इसमें आपको 4G का आपको डाउनलोड स्पीड मिलता है 2.1 जीबी तक और अपलोड स्पीड मिलता है 920 एम बी तक। बात कर ले mediatek Dimensity 1000 के बारे में, इसमें भी आपको सेम ही देखने को मिलता है, यानी कि इसमें आपको 2.1 जीबी की डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड 920 एम बी का आपको देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं दोनों का अगर एक और चीज़ के बारे में बात की जाए यानी कि डिस्प्ले सपोर्ट के बारे में, दोनों में आकर डिस्प्ले सपोर्ट के बारे में बात करूँ Exynos बेटर निकल जाता है। Exynos 990 में 2K तक डिस्प्ले को सपोर्ट कर सकते हैं 60 हर्ट्ज के साथ, उसके साथ ये फुल एच डी 120 हर्ट्ज के साथ भी ये सपोर्ट कर सकता है। लेकिन mediatek Dimensity 1000 में इतना फीचर आपको नहीं मिलता है, इसमें आपको सिर्फ आपको 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ फुल एच डी तक ही सपोर्ट कर सकता है। अब बात करें दोनों का अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में, दोनों का अगर अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में बात करूँ, mediatek Dimensity 1000 का अंतुतु तो अभी निकल के नहीं आया है, लेकिन अगर हम बात करूँ Exynos 990 के बारे में 5 लाख के आसपास इसका अंतुतु निकल के आया है। अब बात करें दोनों का वाईफाई कनेक्टिविटी के बारे में, दोनों में टू बैंड का आपको वाईफाई मिलता है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक बैंड दोनों में आपको देखने को मिलता है। अगर हम बात करूँ एनएफसी की सपोर्ट की तो आपको Exynos 990 में एनएफसी का आपको सपोर्ट मिलता है, mediatek Dimensity 1000 NFC का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलता है। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया जाए परफॉर्मेंस में थोड़ा सा आगे निकल जाता है mediatek Dimensity 1000 और आपको थोड़ा सा आपको फीचर के साथ Exynos 990 आपको बेटर निकल जाता है। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना और जाते जाते कमेंट करके बताना दोनों में से कौन सा आपको लगता है ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करता है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।